हेलो एवरीवन, और कहिए कैसे हैं आप सब लोग। मैं तो बहुत अच्छी हूँ और आज के दिन की शुरुआत यहीं से करते हैं, किचन से। तो मैं बना रही हूँ केक और आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में। और जो पहले से मेरे फ्रेंड है, अगर उन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सभी से रिक्वेस्ट है। और वीडियोस को फुल वॉच करा करें, जो रेसिपी मैं आप लोग से शेयर करती हूँ उसको फुल वॉच करा करें। तो यहाँ पर मैंने निकाले हैं फाइव एग और आज मैं एग के साथ केक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। और मेरा how to make by Gayatri recipe का चैनल है, उस पर भी मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ डाल रखी हैं बना के, केक की भी डाल रखी है, विदाउट केक डाल रखा है, एग के साथ में केक डाल रखा है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो। और यहाँ पर सारी नोज़ल्स रखी थी उस वाले बॉक्स में और यहाँ पर ये स्पून रखे हैं, मैं वही निकाल रही हूँ। सारा मेज़रमेंट जो भी है ना सब निकाल रही हूँ और उसी के साथ मैं आपके साथ केक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर फाइव एग, इसमें से येलो अलग निकाल लूँगी और वाइट वाला पार्ट अलग निकाल लूँगी। दोनों को निकाल के दोनों को अलग अलग फेंटूँगी। तो यहाँ पर जो मैं केक बता रही हूँ ना वो बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी केक बन के तैयार होगा। तो ये बन रहा है बर्थडे स्पेशल केक है जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बर्थडे किसका है तो इसके लिए आप लोग को जो इसके बाद का व्लॉग आएगा उसको देखना पड़ेगा।
तो यहाँ पर मैं इसको फेंटने के लिए बीटर का यूज़ कर रही हूँ, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक बीटर का। और यहाँ पर मैंने वन कप दूध लिया है और उसको डाला है मैंने येलो वाले भाग में। वाइट वाला मैंने अलग रखा है। एसेंस डाला है वन टीस्पून वेनिला एसेंस। यहाँ पर ऑयल डाला है हाफ कप और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। इसको अच्छे से फेंट मतलब इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से हाई स्पीड में मैं फेंट रही हूँ। इसको फेंटने के बाद इसमें मैं आ, मैदा ले रही हूँ। तो अभी मैदे को नहीं डालेंगे, मैं सिर्फ इसमें डाल के रख लेती हूँ। तो दो कप मैदे का बना रही हूँ मैं, इसलिए मैंने ये मेज़रमेंट जो ले रही हूँ ना वो आप इसी तरह से बनाओगे तो बहुत अच्छा बनेगा। दो कप मैदा लिया है, उसमें लिया है मैंने बेकिंग सोडा हाफ टी स्पून और बेकिंग पाउडर वन टीस्पून। तो इससे अगर कम बनाना चाहते हो, छोटा बनाना चाहते हो तो आप इस और इसको मैंने एक साइड रख दिया है। और यहाँ पर ले लिया है मैंने ये वाइट वाला पार्ट। अब इसको फेंट रहे हैं हम लोग। जो वाइट वाला पोर्शन है इसको फेंटा है अच्छे से मैंने, आ, पहले स्लो पे फेंटा है, फिर हाई पे फेंटा है। उसके बाद में इसमें मैंने डाला है हाफ हाफ कप करके शक्कर डालूंगी। तो इसमें मैंने हाफ कप शक्कर डाला है। उसके बाद मैंने आ, वन कप जो शक्कर है ना वो उसमें डाला था, यानी कि डेढ़ कप शक्कर डाला है टोटल दो कप मैदे में। तो इसको फेंट लेंगे, थोड़ी थोड़ी करके शक्कर डालनी है, एकदम से नहीं डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें वन कप डाल दिया है शक्कर और अब इसको अच्छे से फेंट के और इसको रख दूँगी मैं एक साइड। और यहाँ पर ये मैदा छान लेते हैं, जो येलो वाला पार्ट हमने रखा था फेंट के उसमें मैदा छान लिया है मैंने। और अब इसको भी हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये मैं इसमें डाल रही हूँ शक्कर। तो शक्कर को डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। चाहो तो आप एक ही पार्ट में शक्कर डाल लीजिए या फिर दोनों पार्ट में हाफ हाफ करके शक्कर डाल लीजिए। तो ये शुगर पाउडर है जो डाल रही हूँ मैं, और इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा मिल्क। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसको हम, तो ये देखिए मैं दोनों पार्ट को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और फिर इसको अच्छे से हम फेंटेंगे। तो मैं बार बार कैमरे की तरफ देख रही हूँ कि मतलब दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा है सही से, नहीं तो पूरी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और वो दिखेगी नहीं तो फिर समझ में भी नहीं आएगी। तो यहाँ पर बस दोनों को अच्छे से डाल के और इसको फेंट लेती हूँ और उसके बाद इसको मैं ओवन में बेक होने के लिए रख दूँगी। तो काफ़ी आई है तो उसने मुझे बोला है स्पेशली कि मम्मा पापा पूरा वाइट बनाना। तो यहाँ पर देखिए हैंकी टक के साथ में मेरा पूरा रेसिपी हो रहा है। साथ में मैंने हेयर पे भी हैंकी अच्छे से टाइट कस बांध रखा है। तो बस यहाँ पर ये इसको मैं ग्रीस कर लेती हूँ पेन को। तो दो पेन में बन रहे हैं केक, तो इसलिए मैंने ज़्यादा बेटर लिया है। आप अगर छोटा सा एक ही बनाना चाहते हैं तो आप हाफ कर लीजिए इसको। दोनों पे घी लगा के अच्छे से घी ग्रीस करके और मैदा बुरक दिया है चारों तरफ। आप चाहो तो टिश्यू पेपर लगा सकते हो, लेकिन मैंने सोचा कि कौन लगाए, चलेगा, बन जाएगा ऐसे भी। उसके बाद दोनों में बैटर डाल के और ओवन को मैंने पहले से 10 मिनट के लिए प्री हीट करने रख दिया है। तो ये वाला जो केक है वो ओवन में बता रही हूँ। अगर आप विदाउट ओवन देखना चाहते हो तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरे how to make by Gayatri जो रेसिपी का चैनल है ना, वहाँ जाके देख लीजिएगा। वहाँ पर आपको सभी तरह के केक की रेसिपी मिल जाएगी। तो बस यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है बैटर पूरा और उसको अच्छे से डाल के हम इसको टेप कर लेंगे और उसके बाद इसको हम रख देंगे ओवन में बेक होने के लिए। हाथ साफ़ करे हैं, पोछे हैं, धोए थे इनको। तो बस ये काफ़ी मार्केट जाने की बोल रही है और वो मेरे आगे पीछे घूम रही है। तो बस यहाँ पर इसको मैं रख देती हूँ बेक होने के लिए। केक बनाने के बाद मुझे जाना है मार्केट। आज का दिन इतना बिज़ी था, मतलब ये बर्थडे वाला दिन था, तो सुबह से ही बहुत ज़्यादा बिज़ी रूटीन था मेरा। इसीलिए मैंने सोचा कि इसको मैं पार्ट में डिवाइड कर दूँ, क्योंकि स्पीड बढ़ा के या फिर काट काट के वीडियो दिखाऊंगी तो मज़ा नहीं आएगा।
तो केक तो मैंने रख दिया है बेक होने के लिए फोर्टी डिग्री फोर्टी मिनट के लिए वन एटी डिग्री पे अभी रखा है फ़िलहाल। फिर देखेंगे कि अगर थोड़ा बहुत कच्चा रहा तो फिर और पाँच दस मिनट बढ़ा देंगे। और केक बेक हो रहा है, इस बीच में मैं बना लेती हूँ समोसे। समोसे बना लेती हूँ, फिर खाएंगे पियेंगे, फिर उसके बाद मुझे मार्केट जाना है और व्हिप क्रीम लेके आनी है, आइसिंग करना है, केक को डेकोरेट करना है। वाइट कलर की आइसिंग चाहिए काव्या को, तो बस चलिए मैं फटाफट कर लेती हूँ, ज़्यादा बात नहीं करूँगी।
आज बात अलग से करने का टाइम बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर मैं बात करने बैठ गई तो फिर रेसिपीज़ को स्पीड में करना पड़ेगा, ब्लॉग बड़ा हो जाएगा, वीडियोस बड़े हो जाएंगे। इसलिए मैंने सोचा कि काम करते करते ही आप लोगों से बात कर लूँ। तो यहाँ देखिए मेरे केक अच्छे से हो गए थे, तो इनको मैंने थोड़ी देर के लिए ठंडा होने रख दिया था दस पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद इनको निकाल रही हूँ और जो इसका ऊपर का हिस्सा है कड़क वाला, उसको मैंने निकाल दिया है। और इस तरह से जो धागा है ना, उस तरह से मैंने इसको काटा है धागे से। तो और अच्छे से डिटेल में देखना है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है please how to make by Gayatri जो रेसिपी का चैनल है वहाँ जाके देख सकते हैं। देखिए कितना स्पंजी बना है, एकदम जालीदार। देखिए तो बस यहाँ पर मैंने बनाया है शुगर सिरप। तो इसमें मैंने फोर टीस्पून शुगर पाउडर लिया है और उसमें थोड़ा सा वो ये बन गया है शुगर और उसको चारों तरफ फैला दिया है केक के ऊपर। और यहाँ पर ये है रिच की व्हिप क्रीम, तो इसी को मैं अच्छे से बीट करके और व्हिप क्रीम तैयार करूँगी। तो यहाँ पर इसको हम बीट कर लेते हैं। ये हल्का सा पिघल गई थी, उसके बाद ही इसको हम बीट करना है। एकदम जो जमी रहती है ना उसको बीट नहीं करना है। और फ्रिज में से निकाल के और उसको थोड़ा सा पिघल जाने दीजिए, उसके बाद इसको आपको बीट करिएगा। और इसको मैं मार्केट से लेके आई थी, तो मार्केट भी जाना हो रहा है, साथ में खाना भी बन रहा है और मैं देखती भी जा रही हूँ कि दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो यहाँ देखिए ये बहुत ही अच्छे से व्हिप क्रीम बन गई है। इसमें मैंने शुगर पाउडर डाला था फोर टीस्पून। तो यहाँ पर इसको मैं अच्छे से प्रॉपर तैयार हो चुकी है व्हिप क्रीम, तो इसको मैं केक के ऊपर डाल देती हूँ। तो पहले एक लेयर के ऊपर रखा है मैंने, उसके बाद मैंने दूसरी लेयर के ऊपर इसको रखा है और अच्छे से इसको चारों तरफ से फैला दूँगी, बिल्कुल एक जैसा कर दूँगी। मतलब फिनिशिंग देने के बाद मैं सेकेंड लेयर इस तरह से जमाऊंगी। तो आप लोग इंजॉय करिए म्यूज़िक के साथ में केक डेकोरेशन को। और अब इसका हम फाइनल लुक देने वाले हैं हल्की सी डिज़ाइन से। तो यहाँ पर मैंने लिया है ये कोन जो मैंने अभी बनाया फटाफट पॉलीथीन से और स्टार नोज़ल लगाया है इसमें। तो बस इस तरह से सिंपल से फ्लावर बना रहे हैं देखिए इसमें। और अगर गर्मी का मौसम रहे ना तो आप आइस क्यूब बर्तन में लेके किसी बड़ी तपके और फिर ये क्रीम को उसमें रखिए, नहीं तो गल जाएगी और फ्लावर बिल्कुल अच्छी डिज़ाइन के नहीं दिखेंगे। देखिए बहुत ही सिंपल सिंपल फ्लावर बना रही हूँ मैं। तो यहाँ पर एक बड़ा सा फ्लावर बीच में बना दिया है और कितना सुंदर केक दिख रहा है, दिख रहा है ना। अगर यही आप लेने जाएंगे मार्केट में तो आपको ये हज़ार रुपये से कम का नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं मार्केट से जेम्स भी लेके आई थी, मुझे सोच रखा था कि मुझे किस तरह से केक को डेकोरेट करना है सिंपल तरीके से। तो ये जेम्स लगा दिए हैं मैंने चारों तरफ साइड में, तो इससे लुक बहुत अच्छा आ गया है इसका। इस तरह से आप मतलब कुछ भी डेकोरेट कर सकते कर सकते हैं, शुगर कैंडी से भी डेकोरेट कर, कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये शुगर कैंडी है गोल्डन कलर की, जिसमें स्टार है, बॉल्स है, छोटी छोटी बॉल्स हैं, बहुत तरीके हैं इसमें। तो ये मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देती हूँ ऊपर साइड में फ्लावर के चारों तरफ, तो इससे का जाएगा। और बच्चों को इसकी चीज़ें पसंद रहती है। देखिए एक गिर गया था जिसको काव्या ने उठा के खाया है और जेम्स के लिए खड़ी थी वो तो बच गई थी थोड़ी सी, तो उसको दे दिए मैंने खाने के लिए। और ये देखिए केक बन के तैयार हो गया। एक चेरी रख दिया है मैंने ऊपर। तो की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को बेल आइकन के साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसके बाद का जो व्लॉग आने वाला है वो ज़रूर वॉच करिएगा। शाम तक ही मैं अपलोड करने वाली हूँ उसको, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है फुल वॉच करिएगा। तो मिलती हूँ मैं आप लोगों से।